सभी को मेरा जय हिंद। मैं हिमांशु वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Brother'sKnowledgeHub में। Preparation with Himanshu, daily current affair, KVS, NVS, NET, JRF, SRF, physical education से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न आपको यहां देखने को भी मिलेंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी के लिए फिजिकल एजुकेशन में बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला टॉपिक लेकर आया हूं। Today's our topic sports medicine. तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से मेरा निवेदन है कि जो भी मेरे चैनल पर नए हैं या मेरे चैनल को देख रहे हैं, कृपया मेरे चैनल को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, शुरू करता हूं आज के इस टॉपिक को। आज का हमारा टॉपिक Sports Medicine अर्थात खेल चिकित्सा है, जिसके अंतर्गत आज मैं आप सभी को meaning, definitions, aims, objectives and importance of sports medicine के बारे में विस्तार पूर्वक आप सभी को बताऊंगा। आइए इसमें सबसे पहले जानते हैं खेल चिकित्सा का अर्थ। खेल चिकित्सा या Sports Medicine में स्पोर्ट्स शब्द सम्मिलित होता है, परंतु इसका उपयोग डॉक्टरी क्षेत्र तक ही सीमित नहीं होता, बल्कि खेल के क्षेत्र में खेल अधिकारियों तथा खेल प्रशिक्षकों के द्वारा भी इसका उपयोग किया जाता है। विभिन्न प्रक्रियाएं जिसमें शारीरिक स्वस्थता की प्राप्ति की जाती है, कई प्रकार की रोगात्मक स्थितियों को उत्पन्न करती हैं जो सामान्य डॉक्टरी अध्ययन की सीमाओं से बाहर होती है। इन्हीं मुख्य कठिनाइयों से ही खेल चिकित्सा संबंधित होती है। बिल्कुल उसी प्रकार जिस प्रकार वृद्धों की मुख्य कठिनाइयों से संबंधित होती है, जरा चिकित्सा या बाल चिकित्सा से संबंधित विशेष रोग जो बच्चों में पाई जाती हैं। इसकी सहायता से एक खेल चिकित्सक खिलाड़ियों की हर एक समस्या का निवारण करता है। इस स्तर पर खेल चिकित्सा विशेषज्ञों का एथलीट्स की विभिन्न कठिनाइयों का समाधान करने के लिए यह एक मुख्य भूमिका निभाती है। आइए अब जानते हैं खेल चिकित्सा में खेल चिकित्सक की भूमिका। खेल चिकित्सा में खेल चिकित्सक के द्वारा विशेष रूप से मुख्य भूमिका का निर्वहन किया जाता है। आज विश्व के अधिकांश देशों में चिकित्सा सुविधाओं में विशेष रूप से विभिन्न प्रकार के परिवर्तनों को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है, जिनका प्रभाव खेलों पर विशेष रूप से पड़ता है। एक फिजिशियन के रूप में खेल चिकित्सक को जिन कर्तव्यों का निर्वहन करना होता है, जिसका वर्णन कुछ निम्न प्रकार से किया जा सकता है। पहला बिंदु, खेलों में कुछ ऐसे विशेषज्ञ फिजिशियन भी जुड़े होते हैं जिनके द्वारा उक्त कार्य को काफ़ी प्रशिक्षित ढंग से किया जा सकता है। और यह भी देखा जाता है कि जिस समय उनके द्वारा खिलाड़ियों को प्रशिक्षित किया जाता है, उस समय वह पूर्ण रूप से खिलाड़ियों के समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं का निवारण करने में सहायता प्रदान करते हैं।
पॉइंट नंबर टू, कुछ ऐसे फिजिशियन भी होते हैं जिनके द्वारा साधारण खेलों में सहायता प्रदान किया जाता है। उनके द्वारा खिलाड़ियों को प्राथमिक उपचार से संबंधित उपचार किया जाता है, जिसके परिणामस्वरूप सभी खिलाड़ियों के द्वारा भली-भांति अपने व्यक्तित्व का विकास किया जाता है। एक फिजिशियन और खिलाड़ी के बीच एक ऐसा सामंजस्य होता है जिससे कि वह खिलाड़ी के समस्त प्रकार की समस्याओं का निवारण करता है और करने में सफल भी होता है। और यही कारण है कि आज इस ओर विशेष रूप से बल दिया जा रहा है कि साधारण फिजिशियन के द्वारा खिलाड़ियों के समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं को दूर करने की ओर बल दिया जा रहा है। खेल चिकित्सक के द्वारा फिजिशियन के रूप में किए जाने वाले विभिन्न कार्य। खेल चिकित्सक के द्वारा एक फिजिशियन के रूप में विभिन्न प्रकार के कार्यों का क्रियान्वयन किया जाता है और उसके द्वारा किए जाने वाले विभिन्न प्रकार के कार्यों का वर्णन कुछ इस प्रकार से किया जा सकता है। पॉइंट नंबर एक, खेल चिकित्सक के द्वारा सर्वप्रथम एक सलाहकार के रूप में विभिन्न प्रकार के कार्य किए जाते हैं। वह समय-समय पर खिलाड़ियों के समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की शारीरिक एवं मानसिक समस्याओं की जानकारी प्राप्त करता है, जिसके अनुरूप वह खिलाड़ियों की विभिन्न प्रकार की समस्याओं का निवारण भी करता है। पॉइंट नंबर टू, खिलाड़ियों को समय-समय पर प्रोत्साहित करने का कार्य खेल चिकित्सक के द्वारा किया जाता है। और यह भी देखा गया है कि जिस समय खिलाड़ियों के द्वारा विशेष रूप से प्रोत्साहन प्राप्त किया जाता है, उस समय उनके द्वारा अच्छा शारीरिक प्रदर्शन प्रदान किया जाता है। इसीलिए यह बहुत ही आवश्यक होता है कि खेल चिकित्सक के द्वारा समय-समय पर खिलाड़ियों को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। पॉइंट नंबर थ्री, खिलाड़ियों के अनुभवों की प्रशंसा करना और उन्हें निरंतर अच्छा प्रदर्शन करते रहने की ओर प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे खिलाड़ियों के द्वारा निपुणता को विकसित किया जाता है। पॉइंट नंबर फोर, खिलाड़ियों के द्वारा किए जाने वाले अच्छे प्रदर्शन की प्रशंसा करना, जिससे खिलाड़ियों के समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं का निवारण अर्थात समाधान किया जा सके। और यह भी देखा जाता है कि जिस समय खिलाड़ियों के समक्ष उनकी त्रुटियों को प्रस्तुत किया जाता है तो निश्चय ही इससे खिलाड़ियों के द्वारा पूर्ण रूप से प्रदर्शन में सुधार किया जा सकता है और यह कार्य एक खेल चिकित्सक के द्वारा ही किया जाता है। इस प्रकार उपरोक्त तथ्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि खेल चिकित्सक के द्वारा विशेष रूप से विभिन्न प्रकार के कार्यों का वर्णन किया जाता है। उनके द्वारा किए जाने वाले या सभी प्रकार के कार्य ही उन्हें पूर्णता की ओर अग्रसित करने में सहायता प्रदान करता है। और यही कारण है कि आज इस ओर विशेष रूप से बल दिया जा रहा है कि खिलाड़ियों को पूर्ण रूप से अपने व्यक्तित्व का विकास करने के लिए खेल चिकित्सक के द्वारा विशेष रूप से प्रोत्साहन प्रदान किया जाए।
अगला पॉइंट, खेल चिकित्सक की शिक्षक के रूप में भूमिका। इसे निम्नलिखित बिंदुओं की सहायता से समझाया जा सकता है, जो कि कुछ इस प्रकार से हैं, जिसमें पहला पॉइंट, खेल चिकित्सक को खिलाड़ियों को खेलों में जैव यांत्रिकी के महत्व एवं उनके कार्यों को बताना चाहिए। पॉइंट नंबर दो, लिंग तथा उम्र के अनुसार किस प्रकार खिलाड़ियों के शारीरिक क्रियाओं पर प्रभाव पड़ता है, इन सभी के बारे में खिलाड़ियों को जानकारी देना चाहिए, जिससे उनके द्वारा बिना किसी बाधा के अपने व्यक्तित्व का विकास किया जा सके। पॉइंट नंबर थ्री, बीमारियों का इलाज, विभिन्न प्रकार की चोटों का उपचार, मालिश एवं पुनर्वास आज सभी प्रकार की महत्वपूर्ण बातों का ज्ञान प्रदान करना भी खेल चिकित्सक का ही कार्य माना जाता है। और यह भी देखा गया है कि जिस समय खिलाड़ियों के द्वारा इन सभी बातों को ध्यान में रखा जाता है तो निश्चय ही इससे खिलाड़ियों के सभी प्रकार के तनावों को दूर किया जा सकता है। Next point, point number four, खेलों में लगने वाली चोटों का उसी समय प्राथमिक उपचार करने के उपरांत ही उक्त चोटों से मुक्ति प्राप्त की जा सकती है। यदि खिलाड़ियों के द्वारा उचित रूप से प्राथमिक उपचार प्राप्त नहीं किया गया है तो निश्चय ही उनके समक्ष अनेकों समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। इसीलिए यह अत्यंत आवश्यक माना जाता है कि खिलाड़ियों के समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं के समाधान की ओर बल दिया जाना चाहिए, जिससे उनके द्वारा अपने व्यक्तित्व का विकास किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर फाइव, खेलों पर पड़ने वाले वातावरणीय प्रभावों का ज्ञान खिलाड़ियों को अवश्य दिया जाना चाहिए, जिससे उनके द्वारा अपने शरीर को वातावरण के अनुरूप ढालने की कोशिश बन जाए, जिससे समय-समय पर खिलाड़ियों के द्वारा भली भांति वातावरण के अनुरूप अपने शरीर को परिवर्तित किया जा सके, जिससे उसी समय उनके द्वारा अच्छा शारीरिक प्रदर्शन प्रदान किया जा सकता है। Next point, point number six, इसके साथ ही साथ खेल औषधि के जैव रासायनिक आधार का शिक्षण प्रदान करना भी खेल चिकित्सक का ही कार्य माना जाता है। उपरोक्त तथ्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि खिलाड़ियों को खेल चिकित्सक के द्वारा एक शिक्षक के रूप में बहुत सी बातों का ज्ञान प्रदान किया जा सकता है, जिससे वह एक शिक्षक की भांति उन सभी कर्तव्यों का निर्वाह करता है जिनके आधार पर खिलाड़ियों को पूर्णता की ओर विकसित किया जा सकता है तथा साथ ही साथ उनके समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान भी किया जा सकता है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि खेल चिकित्सक के द्वारा शिक्षक के रूप में विशेष रूप से खिलाड़ियों की सहायता प्रदान करने में अहम भूमिका निभाता है।
नेक्स्ट पॉइंट, एथलेटिक ट्रेनर की खेल औषधि विज्ञान में भूमिका। दोस्तों, मैंने इस टॉपिक को संक्षेप में पॉइंटों में समझाया है। यदि आप सभी लोग कहेंगे तो मैं अगले वीडियो में इसे विस्तृत रूप में समझा दूंगा। एथलेटिक ट्रेनर की खेल औषधि विज्ञान में बहुत ही अहम भूमिका होती है, जिसे मैं यहाँ संक्षेप में बिंदुओं में समझा रहा हूँ। पहला पॉइंट, चिकित्सीय तरीकों का उपयोग करना। सेकेंड पॉइंट, अनुकूलन। थर्ड पॉइंट, सुरक्षात्मक उपकरण। फोर्थ पॉइंट, शारीरिक दक्षता के विभिन्न घटकों का विकास एवं अनुरक्षण। Next point, point number five, रक्षात्मक व्यायाम। Next point, point number six, खिलाड़ियों की विशेष मांग को पूर्ण करने के लिए कार्यक्रमों का विकास करना, कार्यक्रमों को आयोजन करना। दोस्तों, अब हम लोग देखेंगे खेल चिकित्सा की परिभाषाओं को। खेलों में चोटों का लगना स्वाभाविक है, जो कि खेलों में किसी भी समय किसी भी प्रकार से लगने की संभावनाएं होती हैं, जिन्हें सही करने या उपचार करने के लिए खेल चिकित्सा विज्ञान का प्रयोग किया जाता है। खेल चिकित्सा की पहली परिभाषा, खेल चिकित्सा विज्ञान को औषधि विज्ञान की एक शाखा माना जाता है, जिसके अंतर्गत विभिन्न विषयों जैसे मनोवैज्ञानिक, हड्डी रोग विशेषज्ञ, जैव जीव रसायन आदि को सम्मिलित किया जाता है। परिभाषा नंबर दो, शारीरिक फिटनेस बनाए रखने के लिए तथा खिलाड़ियों की विभिन्न कारकीय, पैथोलॉजिकल तथा मनोवैज्ञानिक समस्याओं का विशेष रूप से अध्ययन करने के लिए खेल चिकित्सा विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। अगली परिभाषा डॉक्टर आलोक घोष के अनुसार इसे बहुत ही सरल शब्दों में परिभाषित किया गया है। मेडिकल विज्ञान तथा कला अर्थात सिद्धांत, व्यवहार एवं अनुसंधान का प्रयोग खेलों में स्वास्थ्य एवं अक्षम व्यक्तियों के लिए करना ताकि उनके स्वास्थ्य को सुरक्षित रखा जा सके तथा अधिक क्रियाओं को करने के कारण विभिन्न प्रकार की क्षतियों को रोका जा सकता है। इसी प्रकार पर्याप्त प्रभावकारी निरोधक थेरेपी, स्वास्थ्य लाभकारी परिणामों एवं सभी आयु वर्गों के मनुष्य के कार्य करने की क्षमताओं को बेहतर बनाने के लिए वैज्ञानिक तथा उचित मूल्यांकनों का प्रयोग करना। डिफिनीशन नंबर फोर, खेल चिकित्सा विज्ञान को विज्ञान की वह शाखा कहा जाता है जो कि खिलाड़ियों की आवश्यकताओं की पूर्ति औषधि के रूप में करने में सहायता प्रदान करती है तथा साथ ही साथ खिलाड़ियों को संतुष्टि भी प्रदान करती है। Definition number five, doctor P K Pandey के अनुसार सकारात्मक वातावरण का निर्माण करने के लिए एक एथलीट अपनी संपूर्ण आनुवंशिक क्षमताओं को दृष्टिगोचरीय गुणों में परिवर्तित करता है।
डिफिनीशन नंबर सिक्स, खेल चिकित्सा विज्ञान में सभी पहलुओं से संबंधित शब्दावली को सम्मिलित किया जाता है। केवल खेल एवं व्यायामों के चिकित्सीय पहलुओं को ही सम्मिलित नहीं किया जाता है, वरन खेल औषधि एक विज्ञान की एक शब्दावली मानी जाती है जो सभी पहलुओं का वर्णन करती है, जिसमें खेल एवं व्यायाम विज्ञान के सभी पहलुओं को भी सम्मिलित किया जाता है। अब हम खेल चिकित्सा के उद्देश्य एवं इसके लक्ष्यों के बारे में जानेंगे। दोस्तों, इसके उद्देश्य और लक्ष्यों को जानने से पहले आप सभी से मेरा निवेदन है कि जो भी मेरे वीडियो को देख रहे हैं या मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप सभी मेरे वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सबसे पहले हम देखेंगे खेल चिकित्सा के उद्देश्य। खेलों में चिकित्सा का अस्तित्व पाया जाना स्वाभाविक ही माना जाता है और इसके आधार पर ही खिलाड़ियों के द्वारा पूर्ण रूप से शारीरिक एवं मानसिक परिस्थितियों पर विजय प्राप्त की जा सकती है। यह खिलाड़ियों के समक्ष उपस्थित होने वाली शारीरिक एवं मानसिक समस्याओं को कम करने तथा उन्हें खेल के प्रति प्रोत्साहित करने में लाभदायक मानी जाती है। इस बात को नकारा नहीं जा सकता है कि यदि खिलाड़ियों के द्वारा उचित समय पर उचित रूप से चिकित्सा को प्राप्त नहीं किया जाता है तो निश्चय ही इससे खिलाड़ियों के समक्ष विभिन्न प्रकार के तनावों, समस्याओं को उत्पन्न होना स्वाभाविक माना जाता है, जिसका प्रभाव खिलाड़ियों के शारीरिक प्रदर्शन पर भी देखने को मिलता है। इन सभी विश्लेषणों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि यदि खिलाड़ियों को विशेष रूप से चिकित्सा की ओर अग्रसर किया जाता है तो निश्चय ही इसके आधार पर खिलाड़ियों के द्वारा अपने समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान किया जा सकता है, जिससे वह बहुत ही उन्नत मार्ग पर अग्रसर हो सकते हैं। और यही कारण है कि आज खेल चिकित्सा को विशेष महत्व प्रदान किया जा रहा है। खेल चिकित्सा के विभिन्न उद्देश्यों का वर्णन निम्नलिखित रूप से किया जा सकता है, जिनके महत्वपूर्ण बिंदु कुछ इस प्रकार से हैं। नंबर एक, चोटों की रोकथाम, अर्थात चोट लगने से किस प्रकार से बचा जा सकता है। नंबर दो, चयनित निर्णय लेना, अर्थात खेल के दौरान क्या उचित है क्या अनुचित है उसका सही निर्णय लेना। नंबर तीन, मनोवैज्ञानिक परामर्श, जिसके अंतर्गत खिलाड़ी खेल से पहले, खेल के दौरान तथा खेल के बाद विभिन्न मानसिक परिस्थितियों से गुजरता है, जिसे मनोवैज्ञानिक परामर्श की सहायता से उसका समाधान प्राप्त किया जा सकता है। नंबर चार, खेल चिकित्सा विस्तार सेवा, जिसकी सहायता से खिलाड़ी शारीरिक एवं मानसिक रूप से स्वस्थता को प्राप्त करता है। नंबर पाँच, स्वास्थ्य रक्षा, इसकी सहायता से खिलाड़ी शारीरिक, मानसिक एवं संपूर्ण रूप से स्वस्थता को प्राप्त करता है।
अगला बिंदु, शारीरिक शिक्षा में खेल चिकित्सा की आवश्यकता एवं महत्व। शारीरिक शिक्षा में खेल चिकित्सा की आवश्यकता एवं महत्व को निम्नलिखित रूप से परिभाषित किया जा सकता है, जिनके बिंदु कुछ इस प्रकार से हैं। पहला, स्वास्थ्य रक्षा एवं मानसिक शक्ति को दृढ़ बनाने में। दूसरा, खेलों के दौरान लगने वाली चोटों की रोकथाम में। तीसरा, मनोस्थिति को सही रखने में। चौथा, खेलों में निश्चित एवं चयनित निर्णय लेने में। पांचवा, अधिशिक्षण का मूल्यांकन करने में। छठा, विशिष्ट दक्षता में। सातवां, खेल चोट पुनर्वास में। आठवां, मानव शरीर क्रिया विज्ञान एवं रचना क्रिया विज्ञान में। नौवां, खेल मैदान में। दसवां, वातावरण एवं अन्य उपकरण तथा सुविधाओं में। ग्यारहवां, खेलों में चोटों का इलाज तथा पुनर्वास में, जिससे खिलाड़ियों को उचित समय पर उचित रूप से इलाज प्रदान किया जा रहा है। पॉइंट नंबर बारह, खेल चिकित्सा के माध्यम से प्रत्येक खेल के खिलाड़ियों की शारीरिक क्षमता अलग-अलग होती है। इसके माध्यम से संतुलित आहार की तालिका का निर्माण कर शारीरिक प्रदर्शन में सुधार भी किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर तेरह, खिलाड़ियों को पुनः दक्षता प्राप्त करने की ओर अग्रसित किया जाना चाहिए, जिससे उनके द्वारा बिना कोई बाधा के अपने व्यक्तित्व का विकास किया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर चौदह, किसी भी खेल में टीम की संरचना के निर्माण में इस बात की ओर ध्यान दिया जाता है कि टीम की प्रतिभावना, खिलाड़ियों की मात्रा कितनी होनी चाहिए और कौन सा खिलाड़ी किस स्थान पर तथा कैसा खेलता है। इसके माध्यम से उनके द्वारा अच्छा प्रदर्शन प्रदान किया जाए तो निश्चित ही इससे उनके द्वारा पूर्ण रूप से टीम में अपनी जगह बनाई जा सकती है। नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर फिफ्टीन, आजकल मादक पदार्थों का प्रचलन इतना बढ़ गया है कि आज खिलाड़ियों के द्वारा भी इनकी ओर अग्रसित हुआ जा रहा है। यदि खिलाड़ियों के द्वारा इसका सेवन किया जाता है तो निश्चित ही समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। खेल चिकित्सा के द्वारा प्रोत्साहन के माध्यम से एवं अन्य कारकों के प्रयोग से इनसे दूर रखा जा सकता है, जिससे सभी प्रकार की समस्याओं, बीमारियों का समाधान भी किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर सिक्सटीन, शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रम और नवीन तथ्यों को खेलों में व्यवस्था की जा रही है, जिससे इस बात का पता लगाना आसान हो गया है कि खिलाड़ियों को किस प्रकार की क्रियाओं के प्रति रुचि विकसित करने की ओर अग्रसर किया जाना लाभदायक होगा, जिससे उनके द्वारा बिना कोई बाधा एवं समस्या के अपने व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास किया जा सकता है। अतः उपरोक्त तथ्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि खेल चिकित्सा के महत्व एवं आवश्यकताओं की महत्ता को समझा जा सकता है।
अगला बिंदु, अधिशिक्षण का मूल्यांकन करना। यदि खिलाड़ियों का समय-समय पर मूल्यांकन किया जाता है तो निश्चय ही इसके आधार पर यह पता लगाया जा सकता है कि खिलाड़ियों के द्वारा किस स्तर तक शारीरिक प्रदर्शन प्रदान किया जा रहा है। यदि खिलाड़ियों का उचित रूप से मूल्यांकन किया जाए तो निश्चय ही उनके द्वारा प्राप्त किए गए या प्रदान किए जाने वाले अधिशिक्षण को उनके शारीरिक प्रदर्शन पर पड़ने वाले प्रभावों को भी जाना जा सकता है। जिस समय खिलाड़ी नौसिखिया होता है उसके समक्ष विभिन्न प्रकार की समस्याओं का उत्पन्न होना स्वाभाविक माना जाता है, परंतु जैसे जैसे वह परिपक्वता को प्राप्त करता है वैसे वैसे उसके द्वारा सभी प्रकार की अस्थिरताओं पर काबू पाया जाता है। इसीलिए यह अति आवश्यक माना जाता है कि खिलाड़ियों को उचित रूप से प्रशिक्षण की ओर प्रोत्साहित किया जाए, जिससे वह खेल से संबंधित सभी प्रकार के कौशलों का ज्ञान प्राप्त करता है, साथ ही साथ खेल मैदान में अच्छा शारीरिक प्रदर्शन प्रदान करता है। खेल चिकित्सा द्वारा विशेष रूप से विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाओं की ओर अग्रसर हुआ जा रहा है, जिनके आधार पर खिलाड़ियों के द्वारा आज भी समस्याओं पर विजय प्राप्त की जा रही है। विभिन्न खेल क्रियाओं और व्यायामों के आधार पर खिलाड़ियों को विशेष रूप से मधुमेह तथा अन्य विभिन्न प्रकार की बीमारियों से बचाया जा सकता है। यह उनके समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करने हेतु प्रोत्साहित करने में सहायता भी प्रदान करती है। व्यायामों को करने से शरीर पर पड़ने वाले महत्वपूर्ण प्रभावों का वर्णन कुछ इस प्रकार से है। पॉइंट नंबर एक, ऊतकों के द्वारा ग्लूकोज तेज़ी से एवं अधिक मात्रा में ग्रहण किया जाता है, जिसके परिणामस्वरूप यह भी कहा जा सकता है कि खिलाड़ियों के द्वारा अपने शरीर में ग्लूकोज को विशेष रूप से उत्पन्न किया जाता है, जो उनके समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान करने में लाभदायक भी माना जाता है। पॉइंट नंबर दो, रक्त में शर्करा का कम हो जाना भी व्यायाम का ही एक कारण माना जा सकता है, जिसके परिणामस्वरूप खिलाड़ियों के द्वारा पूर्ण रूप से अपने व्यक्तित्व का विकास किया जा सकता है। पॉइंट नंबर थ्री, जिन खिलाड़ियों के द्वारा लगातार व्यायाम किया जाता है उनके द्वारा विशेष रूप से अपनी मांसपेशियों का विकास भी किया जाता है। उनके शरीर में व्याप्त मांसपेशियों के आधार पर ही इस बात का निर्धारण किया जाता है कि उनके द्वारा किस प्रकार और किस स्तर तक अपने व्यक्तित्व का विकास किया जा रहा है या खिलाड़ियों के द्वारा की जाने वाली विभिन्न प्रकार की क्रियाओं से संबंध में बहुत अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है।
पॉइंट नंबर फोर, विभिन्न प्रकार की शारीरिक क्रियाओं के द्वारा व्यक्ति को शारीरिक एवं मानसिक रूप से मनोरंजन की प्राप्ति हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप उसके द्वारा भली भांति अपने व्यक्तित्व का विकास किया जा सकता है। यह उसके शरीर में व्याप्त धमनियों को सुचारू रूप से कार्य करने की ओर प्रोत्साहित करने में सहायता प्रदान करती है। यही कारण है कि व्यायामों को विशेष रूप से व्यक्ति के लिए लाभकारी माना जाता है। इस प्रकार उपरोक्त तथ्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि व्यायामों के आधार पर ही खिलाड़ियों के द्वारा अपने शरीर में परिपक्वता को विकसित किया जाता है। यह उनके समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं को दूर करने में सहायता प्रदान करती है तथा खिलाड़ियों को पूर्णता की ओर अग्रसित करने में भी बहुत ही लाभकारी माना जाता है। अगला बिंदु, खेल चिकित्सा के लक्ष्य। खेल चिकित्सा में विभिन्न प्रकार के लक्ष्यों का निर्धारण किया गया है और इन सभी प्रकार के लक्ष्यों की पूर्ति करने हेतु ही खेल चिकित्सा प्रणाली को क्रियान्वित किया जाता है। इसीलिए खेल चिकित्सा विज्ञान के लक्ष्यों का अध्ययन करना अत्यंत लाभदायक एवं महत्वपूर्ण माना जाता है। खेल चिकित्सा के विभिन्न लक्ष्यों का वर्णन कुछ इस प्रकार से किया जा सकता है। पॉइंट नंबर एक, खेल चिकित्सा की सहायता से खेल के दौरान खिलाड़ियों को लगने वाली विभिन्न प्रकार की चोटों का उपचार किया जाता है और यदि खेल के दौरान खिलाड़ियों को लगने वाली विभिन्न चोटों का उपचार सुचारू रूप से नहीं किया जाता है तो निश्चय ही इससे खिलाड़ियों के द्वारा सुचारू रूप से उक्त चोटों पर विजय प्राप्त नहीं की जा सकती है। और यही कारण है कि इस ओर विशेष रूप से बल दिया जा रहा है कि खिलाड़ियों के समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान किया जाए, जिससे खिलाड़ी को पूर्णता की ओर अग्रसित किया जा सके। पॉइंट नंबर टू, कई बार यह भी देखा गया है कि खिलाड़ियों को शारीरिक रूप से उतना क्षति नहीं पहुंचता है जितना अधिक नुकसान उनके द्वारा मानसिक रूप से प्राप्त किया जाता है। इसीलिए इस ओर भी ध्यान दिया जाना चाहिए कि खिलाड़ियों के समक्ष उपस्थित होने वाली विभिन्न प्रकार की मानसिक स्थिति विशेष रूप से सुधारी जाए। यदि इस ओर बल नहीं दिया जाता है तो निश्चित ही इससे खिलाड़ियों के द्वारा पूर्ण रूप से अच्छा शारीरिक प्रदर्शन प्रदान नहीं किया जा सकता है। इसीलिए मनोवैज्ञानिक कारणों को भी दूर किया जाना अत्यंत आवश्यक माना जाता है। खेल चिकित्सा विज्ञान की सहायता से खिलाड़ियों को खेल के दौरान लगने वाली आंतरिक एवं बाह्य चोटों का अध्ययन करके सही समय पर पता लगाकर उसका निवारण भी किया जा सकता है, जिसके अंतर्गत कुछ बिंदु निम्नलिखित हैं, जिसमें पहला सहनशीलता को विकसित करने का लक्ष्य, दूसरा शारीरिक एवं मानसिक रूप से दृढ़ता प्रदान करने का लक्ष्य, तीसरा कृत्रिम पहलुओं का ज्ञान प्रदान करके उन्हें संभावित चोटों से बचाने का लक्ष्य।
नेक्स्ट पॉइंट, शारीरिक शिक्षा में खेल चिकित्सा के विभिन्न क्षेत्र। खेल औषधि विज्ञान में विभिन्न क्षेत्रों का समावेश होता है, जिनमें से कुछ मुख्य क्षेत्र निम्नलिखित हैं, जिसमें पहला खेल तथा प्राथमिक उपचार है, दूसरा अनुसंधान, तीसरा खेल चोट पुनर्वास, चौथा खेल तथा समाज, पांचवा मानव शरीर रचना एवं शरीर क्रिया विज्ञान, छठा खेलों में दुर्घटनाओं से बचाव, सातवां खेलों की वैज्ञानिक उन्नति, आठवां विशेष दक्षता, नौवां मनोवैज्ञानिक पहलू, दसवां खेल मैदान, नंबर ग्यारह खेल तथा ट्रैमेटोलॉजी, नंबर बारह तरणताल अर्थात स्विमिंग पूल उपकरण एवं सुविधाएं। आप सभी के लिए आज का पहला प्रश्न, बैरियाट्री सर्जरी जीवन शैली से जुड़ी किस आम बीमारी को ठीक करने के लिए जरूरी होती है? जिसमें ऑप्शन ए डायबिटीज अर्थात मधुमेह, ऑप्शन बी मोटापा, ऑप्शन सी उच्च रक्तचाप, ऑप्शन डी पीठ दर्द। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित शरीर क्रिया कारकों में किससे खेल की क्षमता बहुत हद तक प्रभावित होती है? ऑप्शन ए स्थायी रक्तचाप, ऑप्शन बी लैक्टिक एसिड सहिष्णुता, ऑप्शन सी अत्यधिक ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता, ऑप्शन डी आराम के समय हृदय गति का कम होना। यह प्रश्न आप सभी के लिए है, जिनका उत्तर आप सभी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों मेरा यह वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों आप सभी से मेरा पुनः निवेदन है कि मेरे सभी वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि ज़रूरतमंद के पास मेरी सभी वीडियो पहुंच जाएं और वह भी इन्हें तैयार कर लें। साथ ही साथ मेरे चैनल को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन दबाना ना भूलें। आप सभी को मेरे योग से संबंधित, फिजिकल एजुकेशन से संबंधित तथा करंट अफेयर से संबंधित मेरे सभी वीडियो टेलीग्राम, ट्विटर और फेसबुक पेज पर भी मिल जाएंगे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में नए प्रश्नों के साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।